Hello students, good morning. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे subject maths week 29 class fourth की WORKSHEET. बच्चों आज का टॉपिक है मेजरिंग वेट। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। क्वेश्चन नंबर वन है, Ram Babu shop has only two K G, five K G and six K G weight to weigh, but he can not can measure anything weighing from one to nine K G. तो देखिए बच्चों, राम बाबू की शॉप पे दो किलो, पाँच किलो और छः किलो का ही वेट था वज़न करने के लिए, लेकिन वो एक किलो से नौ किलो तक का वज़न आराम से कर लेता था। How is he doing it, वो कैसे करता था? Think and complete table given below for same one has been done for you. अब बच्चों सोच के आप सभी को यहाँ पे लिखना है। Weight of the object to be measure, उसको कितना मेज़र करना है। Weight on the one pan of beam balance, एक पैन का balance. Weight on the second pan of beam balance along with the object to be measured. तो यहाँ पे हमको बताना है, ठीक है। अब यहाँ है वन K G, weight on one pan of beam balance six K G, ठीक है, five plus one six K G. इसी तरह थ्री के जी, तो यहाँ फाइव के जी। तो यहाँ किस तरह से कंप्लीट करेंगे बच्चों हम, two K G plus three K G equals to five K G. हमें इस वाला को भी इंक्लूड करना है। नेक्स्ट है बच्चों फोर के जी, तो फोर के जी से हम क्या बनाएंगे, सिक्स के जी। तो कैसे बनाएंगे, six K G plus four K G. Next है सेवन, सेवन के जी, तो ये five plus two K G equals to seven K G. Eight K G, six plus two K G, six plus two K G, eight K G. Next है बच्चों सिक्स प्लस फाइव के जी, ये हो गया हमारा इलेवन के जी, और यहाँ पे two K G plus nine K G equals to eleven K G. ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी को यहाँ पे वेट का करके लिखना है। नेक्स्ट है फिल इन दी ब्लैंक्स। अब देखिए बच्चों राइस है, राइस हमारा टेन के जी है, तो वेट ऑफ वन कितना है, ये टू का होगा, ये टू का, ये टू का, ये टू का, ये टू का, तभी जाके टेन के जी होगा। तो वेट ऑफ वन कितना होगा, वेट का टू के जी।
नेक्स्ट बच्चों बटर है 500 ग्राम, एक का कितना होगा 250, इसका भी होगा 250, तब जाके होगा 500 ग्राम्स। तो weight of one box is 250 grams. Next question है बच्चों 3, if all apples have equal weight and the, the two brinjals have the same weight and the weight in the first and second pan are equal in all the three beam balance, then how many apples will balance the weight in the third beam balance? तो देखिए बच्चों, आप सभी को बताना है, सभी एप्पल्स का वेट इक्वल है और टू ब्रिंजल्स का वेट इक्वल है। The weight in the first and second pan are equal, और दोनों का वजन, अ, बराबर होना चाहिए। And in all the three beam balance, तीनों ही बीम बैलेंस में। Then how many apples will balance the weight in the third beam balance. तो देखिए बच्चों, यहाँ 3 एप्पल है, यहाँ 1 एप्पल और 1 मैंगो है। इट मीन्स 1 मैंगो का जो वेट है वो 2 एप्पल्स के इक्वल हो गया। ठीक है, देखिए भाई दोनों का वेट बराबर करना है, तो ये 3 के जी, ये भी 3 के जी। एक एप्पल कितने की हो जाएगी हमारी 1 के जी की, ये हो गई 1 के जी की, और एक मैंगो हमारा 2 के जी का हो जाएगा, और ये 2 एप्पल हमारी 2 के जी की होंगी, 1 1 के जी की। ठीक है, इसी तरह सेकंड है, अ, यहाँ पे 1 मैंगो एंड 2 एप्पल और 2 ब्रिंजल्स। इसका मतलब 2 ब्रिंजल्स का मीन्स क्या हुआ बच्चों, तो देखिए 2 एप्पल्स तो यहाँ हैं, लेकिन 1 मैंगो इक्वल्स टू 2 एप्पल्स। ठीक है, यहाँ हमने देखा 1 apple equals to 1 mango equals to 2 apple, तो 2 ब्रिंजल्स इक्वल्स टू 4 एप्पल्स और 1 ब्रिंजल्स इक्वल्स टू 1 ब्रिंजल कितने के बराबर होगा, 2 एप्पल के बराबर होगा। नेक्स्ट है बच्चों 1 brinjal and 1 mango equals to how many apples. अब बच्चों देखिए 1 ब्रिंजल 2 एप्पल के बराबर है और 1 मैंगो 2 एप्पल्स के बराबर है, तो यहाँ पे लिखेंगे 1 brinjal equals to 2 apples and 1 mango equals to 2 apples. तो यहाँ पे कितनी एप्पल्स आएंगी, 4 एप्पल्स। ओके, नेक्स्ट है बच्चों, in the picture given the green parcel weight 5 kilograms. बच्चों ये, अ, जो ग्रीन पार्सल है ये है 5 के जी का। Observe the picture and answer the question. अब बच्चों देखिए हमें यहाँ पे क्वेश्चन को ऑब्जर्व करके इन क्वेश्चंस का हमें आंसर करना है। तो टोटल वेट है बच्चों 9 के जी एंड 40 ग्राम्स, तो बच्चों nine point फोर हंड्रेड किलोग्राम्स और ये है seven point two fifty kilograms. अब क्वेश्चन हमसे क्या पूछा है बच्चों, how much the blue and brown parcel weights all together. तो देखिए बच्चों ब्राउन ब्लू पार्सल का देखते हैं, ठीक है। ब्लू पार्सल यहाँ देखिए बच्चों टोटल है nine point four hundred. Green parcel का वेट है फाइव के जी, तो ये हम इसमें से माइनस कर देंगे तो कितना बचा, four kilo and four hundred grams. तो यहाँ लिखेंगे four kilograms and four hundred grams. Brown parcel का वेट कितना होगा, तो देखिए बच्चों टोटल है seven point two fifty grams. Blue parcel का वेट हमारे पास आ गया है four kilograms and four hundred grams, ठीक है। इसमें से हम माइनस करेंगे eight fifty and two, two point eight fifty, it means two kilograms and eight fifty grams. Total together इनका वेट कितना होगा, इनका वेट हो जाएगा seven kilograms and two fifty grams. Next है बच्चों, how much would the green and brown parcel weight together. अब बच्चों देखिए ब्राउन और ग्रीन का कितना होगा वेट टुगेदर हमसे पूछा है। तो देखिए यहाँ पे ग्रीन पार्सल का अपन को दे रखा है बच्चों, तो यहाँ लिखेंगे ग्रीन फाइव के जी होगा और ब्राउन हमने यहाँ पे फाइंड आउट किया था कितना था, ब्राउन था two point eight fifty grams, two point eight fifty grams. तो टोटल कितना हो जाएगा, seven kilo and eight fifty grams. आया सभी को बच्चों किस तरह से हमने इसे करा, ओके। चलिए बच्चों नेक्स्ट है life skill discount. Discount means होता है बच्चों sale. Discount simply means to sell any item at a low price than the original price. बच्चों किसी भी प्रोडक्ट की ओरिजिनल जो प्राइस होती है उससे कम में अगर हम किसी प्रोडक्ट को बेच रहे हैं तो वो क्या होता है, डिस्काउंट। जैसे हम बाज़ार गए, ठीक है, बाज़ार जा कर के हमने कुछ चीज़ खरीदी, सौ रुपये की कोई चीज़ है, ठीक है, तो दुकान वाला बोलेगा हमको कि भाई ये सौ रुपये की चीज़ है लेकिन मैं आपको ये सत्तर रुपये में दे रहा हूँ। तो बच्चों सौ रुपये की चीज़ हमें सत्तर रुपये में मिल रही है तो वो हमें डिस्काउंट में मिल रही है। कितने रुपए डिस्काउंट में, सौ रुपये उसकी प्राइस है, सत्तर में वो हमें दे रहा है, तीस रुपये का हमें डिस्काउंट मिला, ठीक है।
तो फर्स्ट है calculate the discounted price in the given table, one has been done for you. अब देखिए बच्चों, आइटम आपको दिए गए हैं, प्राइस आपको दी गई है, डिस्काउंट की रेट्स आपको दी गई है। अब देखिए शर्ट एट हंड्रेड रुपीज़ की है, फाइव परसेंट डिस्काउंट, तो एट हंड्रेड का फाइव परसेंट, परसेंट होता है बच्चों फाइव बाई हंड्रेड। अगर सेवन परसेंट दिया है तो seven by hundred, twenty percent दिया है तो ट्वेंटी बाई हंड्रेड। बच्चों रेट जो भी होगा, ठीक है, जो भी अपना प्राइस होगा इनटू जो हमें रेट ऑफ डिस्काउंट दी जाएगी, ठीक है। तो ये देखिए कितना हुआ, एट फाइव जब forty, forty rupees discount, ten percent eighty, twenty one sixty, twenty five percent two hundred, fifty percent four hundred. Bag है बच्चों five hundred, five percent discount it means twenty five rupees, ten percent discount fifty rupees, twenty percent discount hundred rupees, twenty five percent discount one twenty five and fifty percent two fifty. Cricket bat eleven hundred का है तो फाइव परसेंट हो जाएगा fifty five, ten percent one hundred ten, twenty percent two twenty, twenty five percent two seventy five and fifty percent five fifty. Next है बच्चों टेलीविज़न सिक्सटीन थाउजेंड का है, five percent discount eighteen hundred, ten percent discount sixteen hundred, twenty percent thirty two hundred, twenty five percent four thousand and fifty percent eight thousand. Next है बच्चों फुटबॉल फोर थाउजेंड का है, five percent discount two hundred, ten percent four hundred, twenty percent eight hundred, twenty five percent thousand, fifty percent two thousand. Okay student, तो इस तरह से आप सभी को डिस्काउंट कैलकुलेट करना है। Next question number two, complete the blank space in the table given below, one has been done for you. अब देखिए बच्चों, आइटम आपको दिए गए हैं, प्राइस दी गई है, डिस्काउंट रेट्स आपको दी गई है, तो आपको न्यू प्राइस और सेविंग बतानी है। जैसे पिज़्ज़ा हंड्रेड रुपीज़ का है, डिस्काउंट टेन परसेंट दिया है, तो देखिए बच्चों हंड्रेड का टेन परसेंट कितना होगा, टेन रुपीज़, तो टेन रुपीज़ अपनी सेविंग हुई, न्यू प्राइस हुई नाइन्टी रुपीज़। अब जीन्स है twelve hundred, discount twenty five percent, तो बच्चों इसको हम इस तरह से करेंगे, जैसे ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व और डबल ज़ीरो, थ्री हंड्रेड्स की हमें सेविंग हुई। नई प्राइस कितनी हो गई, नाइन हंड्रेड। मोबाइल फ़ोन देखिए बच्चों थर्टीन थाउजेंड का है, फिफ्टी परसेंट मतलब हाफ प्राइस पे, थर्टीन थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट कितना होगा, वन बार और ये टू बार, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फाइव ज़ा टेन, डबल ज़ीरो। तो सिक्सटी फाइव हंड्रेड का हमें डिस्काउंट सेविंग होगी और न्यू प्राइस होगी sixty five hundred. A C twenty five thousand का है, ten percent discount, it means two thousand five hundred. New price कितनी होगी? Twenty two thousand five hundred. Laptop thirty thousand का है, ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट कितना होगा? सिक्स थाउजेंड और न्यू प्राइस होगी ट्वेंटी फोर थाउजेंड। तो इस तरह से बच्चों हम सभी को यहाँ पे डिस्काउंट इनका कैलकुलेट करना है। तो इस तरह से आप सभी बच्चों अपनी WORKSHEET को सॉल्व करें। आई होप बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिख कर बताएँ कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ बच्चों आप सभी जल्दी से जाइए, रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching the video. Have a nice day students.